मित्रों, प्यारे भाइयों और बहनों, आप सभी लोगों को नमस्कार, सादर प्रणाम एंड जय हिंद। आज की चर्चा करेंगे TGT PGT 2022 की खुशखबरी है। आकाश पाताल एक करना है सबको, ये काम जरूर करना है आपको। यूटी UPTGT PGT का विज्ञापन 15 जनवरी को सात हज़ार पदों पर भर्ती। क्या करें, आचार संहिता लगने से चयन बोर्ड भी बेचारा मजबूर हो गया है। तो मित्रों, ये एक मिनट का वीडियो होता है, ज़रूर आप सुन लिया करिए। हो सकता है आप इससे मोटिवेट होकर के आप अपनी पढ़ाई शुरू कर दें, क्योंकि इस समय सभी लोग मायूस हैं, परेशान हैं, दिक्कतें तो हो रही हैं। तो मित्रों, आज हम चलिए हम शुरू करते हैं। तो मित्रों, आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, तो अगर मन हो तो सब्सक्राइब कर दिया करिए, लेकिन लोगों को शेयर ज़रूर कर दीजिए, जिससे सभी भाई बहनों को सूचना मिलती जाए। तो मित्रों, आप सभी जानते हैं कि यूपी में चुनाव से पहले आचार संहिता लग चुकी है, जिसकी वजह से प्रतियोगी छात्र छात्राएं काफ़ी निराश एवं उदास हैं, क्योंकि सभी लोग UPTGT PGT 2022 के पदों का इंतजार कर रहे थे, लेकिन वह विज्ञापन जारी नहीं हुआ और काफ़ी निराश भी हो गए। और अब आचार संहिता लग गई है और चुनाव के बाद भर्तियां काफ़ी समय तक नहीं आती, ये आपको मालूम ही है। ये समझो कि सबके चेहरे मुरझा जैसे गए। लेकिन चौंकाने वाली खबर सामने निकल कर आई है कि दैनिक जागरण के पेपर में निकला है कि 15 जनवरी को TGT PGT का जो विज्ञापन वो जारी हो सकता है, क्योंकि छात्रों का लगातार ही दबाव बन रहा है सरकार के ऊपर भी। हालांकि अब तो आचार संहिता लग गई है, अब तो कुछ भी नहीं हो सकता, लेकिन कह सकते हैं कि चयन बोर्ड के ऊपर लगातार दब-, दबाव बनाया जा रहा है छात्रों की तरफ से, और चयन बोर्ड ने भी सारा काम कंप्लीट कर लिया है। लेकिन आचार संहिता लगने से चयन बोर्ड भी बेचारा मजबूर हो गया है कि हाथ कि हाय मैं क्या करूं, ना इधर का ना उधर का, जो भी हो। इधर आचार संहिता लगने से भी छात्र काफ़ी निराश हो चुके हैं। लेकिन दैनिक जागरण एवं कुछ अन्य पेपरों में यह न्यूज़ निकल कर आ रही है। यह तो 15 जनवरी को ही देखने को मिलेगा कि इसमें कितनी सच्चाई है, सच है कि सिर्फ हवा हवाई है। लेकिन हम आपको एक सजेशन के तौर पर या कहें कि जैसे कुछ एक्सपर्ट की राय होती है कि 15 जनवरी को विज्ञापन जारी हो या ना जारी हो, आपको तो अपनी तैयारी लगन के साथ करनी ही है। अब मुझे तो नहीं मालूम कि इसमें कितनी सच्चाई है खबर में, तो आपको तो मजबूती से के साथ तैयारी करना ही है, सीधी सी बात है, चाहे अभी विज्ञापन जारी हो या ना हो, क्योंकि विज्ञापन तो एक ना एक दिन जारी होगा ही। हमें उसका इंतजार करके उलझन नहीं लेना चाहिए, हमें सिर्फ अपनी तैयारी में फोकस करना होगा। चयन बोर्ड के पास पूरा काम कंप्लीट है, सिर्फ उसको चुनाव के बाद विज्ञापन निकालना ही निकालना है। लेकिन हम सभी प्रतियोगी छात्र छात्राओं विज्ञापन की डेडलाइन के इंतजार नहीं करना है, नहीं तो फिर यही कहेंगे कि एग्जाम के डेट को और आगे बढ़ा दिया जाए कि अभी हम लोग पूरी पूर्ण रूप से तैयारी नहीं है। जिस प्रकार से UPTGT PGT 2021 में हुआ था, लोग कहने लगे थे कि एग्जाम डेट को थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाए, आगे बढ़ाया जाए। अगर आप तैयारी अभी से करेंगे तो आप 3-4 महीने में पूरी तैयारी कर देंगे और अपनी तैयारी का जो अंजाम है बॉटम से टॉप लेवल तक हो जाएगी या ले जाएंगे। समझो कि आकाश पाताल की तैयारी आपको करना है। तो ये वीडियो न्यूज़पेपर में निकली खबर एवं ये समझो कि मोटिवेट दिलाने के लिए बनाया है मैंने कि विज्ञापन के इंतजार ना करके सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी तैयारी को पूर्ण रूप से अंतिम अंजाम देना है और एक सीट पक्की कर लेना है। तो वीडियो अगर जरा से भी पसंद आए तो सब्सक्राइब करके लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि कहते हैं एक चीज़ आपको मालूम है कि सफलता एक ही दिन में नहीं मिलती, इसके लिए बहुत टाइम लगता है, लेकिन एक दिन मिलती ज़रूर है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।